पांच डायलॉग पे आपत्ति है, मैं पांचों बदल रहा हूं, हंड्रेड परसेंट। उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर झुक जाएंगे। मर्यादा के लिए लड़ना, लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज। ये सब dialogues इसी film के हैं। चार साढ़े चार हजार लाइनें मैंने गिनी तो नहीं है, पर लगभग इतनी लाइनों के संवाद पिक्चर में हैं। पांच पे ऐतराज है आपको, तो ये पांच का ऐतराज मैं शिरोधारी करता हूं। मैं इतने अहंकार में नहीं हूं, मैं ब्रह्मा नहीं हूं कि मैंने कलम उठाई, लेखनी से जो लिख दिया वही विधि हो गई। अरे बिल्कुल नहीं। जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय बजरंगबली, जय सिया राम, माता सीता की जय। आप सबके ऊपर भगवान श्री राम अतिशय कृपा करें। राम का काम करने निकले थे, राम का काम करने निकले हैं और राम का काम करते रहेंगे। और राम कथा से जो सबसे पहला पाठ हम सीखते हैं वो है सबके मतों का सम्मान। हमने ये कहानी अपने तरीके से सुनाई क्योंकि हमें अपने ही तरीके से सुनानी चाहिए थी। जब महर्षि वाल्मीकि ये कथा लिखते हैं साढ़े सात हज़ार वर्ष पहले, तो उनका अपना तरीका है। उसके बाद हज़ारों वर्षों बाद बाबा तुलसीदास के हाथों में लेखनी आई। बाबा तुलसीदास ने उस कथा को अपने तरीके से, उसको पहले तो अपने अंदर आत्मसात किया और फिर अपने तरीके से सुनाई वो कहानी। उन्होंने महर्षि वाल्मीकि की तरह नहीं सुनाई। फिर हमने देखा आदरणीय श्री रामानंद सागर की Ramayana, बहुत भव्य, बहुत ही अद्भुत Ramayana, वो हमें देखने को मिली। जब ओम राउत ने ये film बनाई और मैं इस film से जुड़ा, तो हमारे पास भी अपना एक तरीका था बात कहने का, तो हम उस तरीके से बात कहना चाह रहे थे। हमारे साथ जो सबसे बड़ी चीज़ थी वो थी संप्रेषणीयता, कम्युनिकेशन, क्योंकि हम ये तो जानते थे कि ये देश राम के मूल्यों पे, राम के सिद्धांतों पे चलने वाला है। यहाँ किसी को राम बताने की ज़रूरत नहीं है, सब राम जानते हैं। लेकिन दुर्भाग्य ये है कि जो नई पीढ़ी है, ये नए बच्चे Captain America और Thor और मार्वल और डीसी के यूनिवर्स में पल बढ़ रहे हैं, ये राम की कथाएं नहीं सुनते। और अगर मैं ईमानदारी से कहूँ, दिल पे हाथ रख के कहूँ, तो कितने बच्चे हैं जो YouTube पे अपने खाली टाइम में लगा के रामानंद सागर जी की Ramayana देखते हैं? आप पाएंगे शून्य, नहीं देखते बच्चे। मैं और आप देखते हैं, मुझे आज भी देखनी है। अगर मैं घर जाऊं, मेरे पास आधे घंटे हों तो मैं एक एपिसोड देख डालता हूं बैठ के, लेकिन मेरे बारह साल का बेटा ये नहीं करता है। तो जो लक्ष्य था वो बस इतना ही था कि श्री राम की कहानी, जो इतने बड़े नायक हैं हमारे, उनसे बड़ा नायक क्या कोई हो सकता है? क्या कल्पना भी कर सकते हैं आप उससे बड़ा नायक आने की? वो नायक लोगों तक पहुंचे, ये जाने कि सिर्फ सुपरमैन हवा में नहीं उड़ता था, हमारे बजरंगबली उससे बहुत पहले उड़ते थे, सौ योजन का समुद्र पार कर जाते थे। हमारे बजरंगबली सिर्फ हल्क ऐसा नहीं था कि जो बड़ी बड़ी चीजें मारे और मुक्का और पहाड़ टूट जाएं, हमारे बजरंगबली द्रोणागिरी पर्वत उठा के उड़ जाते थे। ये सब हम लोगों को बताना चाहते थे। इतना सा ही लक्ष्य था कि हम नए हीरोज दे पाएं, असली हीरोज, सनातन के जो हीरोज हैं, सनातन के नायक हैं, वो हम बच्चों को दे पाएं।
ये हमारी यात्रा थी, ये हमारी कोशिश थी।
मगर जो लोग विरोध कर रहे हैं वो बोल रहे हैं आपने सिनेमैटिक लिबर्टी के नाम पे जो dialogues में जो एतराज़ कर रहे हैं वो आपने उसको इम्प्रूव नहीं किया, उसके साथ छेड़छाड़ कर दी।
देखिए, पहली चीज़ तो ये कि पहले दिन से जब मैं पहली बार मीडिया के सामने आया था इस film को लेके, तब से मैंने एक चीज़ कही थी कि ये वन वे ट्रैफिक नहीं है, टू वे ट्रैफिक है। हम उन film मेकर्स में हैं जो आपकी बात सुनेंगे। इस देश में और कोई film निर्माता ये दावा नहीं कर सकता कि उसने कोई भी संशोधन लोगों के कहने पे अपनी film में किया हो। हम पहले दिन से सुन रहे हैं, वादा किया, हमने सुना। आपने देखा टीज़र, आपने देखा था, और टीज़र के बाद जब पहला ट्रेलर आया, पहले ट्रेलर पे तो हम सबने देखा था कि dialogues पे तो आर्टिकल लिखे गए बड़े-बड़े, dialogues पे तो बड़ी-बड़ी न्यूज़ चली। जब वो भगवान श्री राम बोलते हैं कि हम अपने जन्म से नहीं कर्म से छोटे या बड़े होते हैं, जब भगवान श्री राम कहते हैं कि आज मेरे लिए मत लड़ना, उस दिन के लिए लड़ना जब हज़ारों साल बाद तुम्हारी कहानियाँ सुनाकर माएँ बेटों को बड़ा करेंगी, उस दिन के लिए लड़ना जब भारतवर्ष की किसी बेटी पर हाथ डालने से पहले दुराचारी तुम्हारा पौरुष याद करके थर्रा उठेगा, उस दिन के लिए लड़ना जब इतिहास में तुम्हारा नाम पढ़कर सम्मान से सर झुक जाएंगे, मर्यादा के लिए लड़ना। लड़ोगे तो आगे बढ़ो और गाड़ दो अहंकार की छाती में विजय का भगवा ध्वज। ये सब dialogues इसी film के हैं, मैं कहीं बाहर से नहीं बोल रहा हूं। जब मां सीता अशोक वाटिका में है और रावण उनके ऊपर लगातार दबाव बना रहा है कि तुम इस यातना भरे जीवन से मुक्त होने के लिए सोने की लंका में चलो, मेरी पत्नी बन जाओ, मेरी रानी बन जाओ, और वहां मां सीता कहती हैं उसकी आंखों में आंखें डाल के कि रावण, तेरी लंका में अभी इतना सोना नहीं है कि जानकी का प्रेम खरीद सके। ये सब इसी film का हिस्सा है, ये सब इसी film के संवाद हैं। तो इन संवादों पर अगर आपने तालियां बजाईं, अगर आपको लगा कि Manoj Muntashir की लेखनी से निकले ये संवाद आपके राम के चरित्र को और आपकी मां सीता के सतीत्व को सही तरीके से प्रतिपादित कर रहे हैं, सही तरीके से प्रेजेंट कर रहे हैं, तो पहले तो इतने के लिए मेरी प्रशंसा होनी चाहिए कि मैंने बहुत अच्छा किया। फिर जहां आपको ये लगता है कि नहीं भाई, बजरंगबली के पांच संवादों पे पूरी कहानी है, चार साढ़े चार हजार लाइनें मैंने गिनी तो नहीं है, पर लगभग इतनी लाइनों के संवाद पिक्चर में हैं, उसमें से अगर पांच पे ऐतराज़ है आपको, तो ये पांच का ऐतराज़ मैं शिरोधारी करता हूं। मैं इतने अहंकार में नहीं हूं, मैं ब्रह्मा नहीं हूं कि मैंने कलम उठाई, लेखनी से जो लिख दिया वही विधि हो गई। अरे बिल्कुल नहीं, मैं राम तत्व को समझने का प्रयास कर रहा हूं, मैं बजरंगबली को समझने का प्रयास कर रहा हूं। मुझे ऐसे दिखे, मुझे लगा बड़ी चंचलता थी उनके अंदर, मुझे लगा वो राम नहीं थे, वो बजरंगबली थे, राम भक्त थे। तो वो ह्यूमर लेके आते हैं रामकथा में, वो उसको बहुत रोचक बनाते हैं। उनके अंदर पर्वतों जैसा बल है, उनके अंदर हजारों अश्वों का वेग है, बल बुद्धि विद्या के देवता हैं, ऐसा नहीं कि उनकी कोई बुद्धि कम है, लेकिन इसके बावजूद जब वो बातें करते हैं बड़ी सरलता से बात करते हैं, बड़े सहजता से बात करते हैं, बड़ी निश्चलता से बात करते हैं, बालक स्वभाव है उनका। जब आप रामानंद सागर जी की भी Ramayana देखें तो जब वो खड़े हुए हैं राम, रावण के दरबार में और उनसे पूछते हैं, पूछता है रावण कि तूने ये उत्पात क्यों मचाया, पूरी मेरी वाटिका उजाड़ दी, अशोक वाटिका। तो कहते नहीं, मुझे तो भूख लगी थी और मैं सौ योजन का समुद्र पार करके आया था, भूख लगी थी, मुझे फल दिखे, मैंने खा लिए और फल खाने में टूट टाट गया सब कुछ।
ये देख रहे हैं आप, क्या ऐसा भगवान श्री राम बोलेंगे? भगवान श्री राम जो बोलेंगे दार्शनिकता से बोलेंगे। तो मेरी मेरी film में भी
नहीं, ये बात सही है, आपने सहज बनाया उसे आज के दौर के हिसाब से बनाया, मगर जिनकी जन भावना आहत हुई है वो भी आपके अपने हैं। ऐसा नहीं कि जो विरोध करने के लिए तैयार थे, ये तो आपके सपोर्टर होते, उसी में से 10-20% जो लोग विरोध कर रहे हैं उनकी जनभावना का आदर करते हुए आपकी कंपनी जो प्रोड्यूसर हैं टी सीरीज, उन्होंने भी एक बयान जारी किया है, शायद आप कुछ बदलाव करने वाले हैं कुछ dialogues में।
वो बयान सबसे पहले मेरी तरफ से आया।
हाँ, आपका ट्वीट आया, उसके बाद टी सीरीज का भी एक बयान आया, तो इसको सम्मान करते हुए कुछ आप इसमें बदलाव करने वाले हैं?
जी जी, तो जी बिल्कुल, पाँच डायलॉग पे आपत्ति है, मैं पाँचों बदल रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट। ये नहीं कि आधा अधूरा, मैं अपने संवादों के पक्ष में अनगिनत तर्क दे सकता हूँ, लेकिन मेरे तर्क देने से आपकी पीड़ा कम नहीं होगी। अगर आपको कुछ दुखा है, अगर आप आहत हुए हैं, आपका आहत होना मेरे लिए बड़ी बात है। मेरा अहंकार एक लेखक के तौर पे कि मैंने तो भाई लिख दिया, ये बहुत छोटी बातें हैं। इन छोटी बातों में मैं नहीं फंसता। मैं समझता हूँ फिल्म लोगों के लिए बनाई जाती है, लोगों को पसंद आई तो अच्छी बात है, और अगर लोगों को कुछ अंश, कुछ पार्ट नहीं पसंद आया तो हमारा कर्तव्य है कि हम उसमें परिवर्तन कर पाएं तो करें। कभी-कभी संभव नहीं होता, लेकिन मैं इस बात को, ये बहुत अच्छी बात है कि मेरे डायरेक्टर ओम राउत, मेरे प्रोड्यूसर श्री भूषण कुमार, ये एक लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है कि जो पिक्चर लगभग दस हज़ार थिएटर्स में रिलीज़ हो चुकी हो, अब उसमें कुछ संवाद बदले जाएं, ये फैसला हर कोई नहीं ले सकता, वही ले सकता है जो जनता का सम्मान करता है, जो सनातन का सम्मान करता है। और इसीलिए हम वो dialogues बदल रहे हैं। बहुत जल्द मुझे लगता है कि लॉजिस्टिकली सब क्लियर होने के बाद अगले दो से तीन दिनों में ये dialogues थिएटर में होंगे।
आप अपने चाहने वालों से या जो अभी आपके चाहने वाले होते हैं जो विरोध करते हैं फिल्मों का बॉयकॉट, नई बात नहीं है, मगर इसमें पहली बार ऐसा देखा गया जो आपके सपोर्टर होने थे वो भी आपके विरोध में, उनसे डायरेक्ट कुछ कहना चाहते हैं आप?
वो मेरे सपोर्टर, मेरे साथी, मेरे भाई थे, हैं और रहेंगे। मैं एक छोटे से गाँव से आता हूँ जहाँ मेरा रिश्ता लोगों के साथ ऐसा रहा कि जिन दोस्तों के साथ हम तीन दिन घूमे, चौथे दिन किसी बात पे उनसे लड़ाई हुई, पांचवें दिन फिर हम मिलकर नुक्कड़ पर चाय पी रहे हैं। तो कुछ परमानेंट नहीं है। अगर आपको लग रहा है कि कुछ स्थायी तौर पे मुझसे लोग अलग हो गए हैं या मैंने, बिल्कुल ऐसा नहीं, ये एकदम मेरे अपने हैं। मैं इनकी आवाज़ हूँ, मैं इनकी आवाज़ बन के इस बॉलीवुड में खड़ा हूँ। एक ऐसी इंडस्ट्री में जहाँ के कुछ खास तरह के विचारों की बात तक नहीं होती है। मैंने शुरू की ना बात, मैंने बात निकाली ना, मैं हूँ ना जिसने तेरी मिट्टी लिखा। देशभक्ति की बात यहाँ इस देश में कौन करता था? मैं वो हूँ ना जिन्होंने, जिसने अचानक इस देश में सनातन के गीत गली गली में बजवाने शुरू कर दिए। मेरी माँ के बराबर कोई नहीं, इससे बड़ा हिट गाना आप उठा के दिखाएँ। मैं वो हूँ ना जिसने मेरे घर राम आए हैं लिख दिया, हर राम मंदिर में ये गीत बज रहा है। तो मैं आपकी ही तो आवाज़ हूँ, मैं आपका ही हूँ। और एक बात जान लीजिए, आपकी शिकायत से आपने ट्विटर पे, social media पे जो कुछ भी मुझे कहा, मुझे इतनी सी भी नाराज़गी नहीं है, इतनी सी भी, सिर्फ सम्मान है। मैं इस बात से खुश हूं कि आपने मुझे इस लायक समझा कि मेरे पास आके और मुझे चार बातें सुना के चले गए। फिल्म इंडस्ट्री में इतनी दीवारें होती हैं दोस्त, कोई किसी की बात नहीं सुनता। और मैं आपसे पूछ रहा हूं, आप बताएँ, क्या इसके पहले कभी ऐसा हुआ है कि आपके किसी एतराज़ पे किसी फिल्म मेकर ने, किसी राइटर ने कुछ बदल दिया हो?
इस film में बदल रहा है, क्योंकि इस film में आपके अपने लोग हैं। इस film में Manoj Muntashir Shukla है, इस film में सनातन से प्यार करने वाले लोग हैं। आपकी भावना हमारे लिए शिरोधारी है, आपसे बढ़ के मेरे लिए कुछ भी नहीं है।
जय श्री राम।
जय श्री राम, जय जय श्री राम, जय बजरंगबली, जय सिया राम, माता सीता की जय। आप सबके ऊपर भगवान श्री राम अतिशय कृपा करें।